Guys welcome back to my video. My name is Shagun Gupta और welcome to Shagun Gupta makeup studio. तो गाइस मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया है कि हम फ्रंट पफ कैसे बनाते हैं। ये हमारी बिगनर सीरीज़ चल रही है जिसमें मैं आपको ए से लेके जेड तक सारी चीज़ें बता रही हूँ कि एज़ अ बिगनर आप कैसे अपनी हेयर स्टाइलिंग करियर को शुरू कर सकते हो, कैसे आप ए से लेके जेड तक सारी चीज़ें सीख सकते हो। मैंने आपको सब कुछ बताया है। मेरी प्रीवियस वीडियो बहुत सारी हैं बिगनर सीरीज़ की, ये मेरा सातवां या आठवां वीडियो है, तो मैं प्लेलिस्ट बना दूँगी, आप जाके चेक कर सकते हो उस पर, ठीक है। तो गाइस मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि हम मिडल पफ कैसे बनाते हैं। ये जो मैं पफ बता रही हूँ, ये मैं बैक कॉमिंग से सारे पफ बता रही हूँ। इसके बाद मैं आपको बताऊँगी कि आप बम्पेट से पफ कैसे बना सकते हो। देन मैं आपको बताऊँगी और भी सारी चीज़ें, बैक पफ कैसे बना सकते हो बिना बम्पेट के, तो मैं बता ही गई हूँ बैक कॉमिंग के साथ। मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि हम मिडल पफ कैसे बनाते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की वीडियो को बिना आपका टाइम वेस्ट किए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगती है, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे मेरी आईडी है शगुन गुप्ता मेकअप स्टूडियो के नाम से, आप जाके मुझे फॉलो कर सकते हो जल्दी से। कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरी है तो फटाफट से आप पूछ सकते हैं मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में, या फिर कोई भी हेयर स्टाइल का ट्यूटोरियल आप चाहते हो तो मुझे फ़ोटो शेयर करो इंस्टा पे, मैं आपको दूंगी उसका ट्यूटोरियल। अच्छा, तो अब हम बातें और ज़्यादा नहीं करते और अपनी वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं।
तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे सी सेक्शन निकाल लिया है और हमें क्या क्या चाहिए, हमें सेक्शन क्लिप चाहिए इस तरह, हमें एक टेल कॉम चाहिए इस तरह,
बाल देख रहे हैं। हम्म?
और हमें चाहिए होगा बॉबी पिंस।
वो वाले बाल होते हैं।
अगर आपको नहीं पता है कि हम सेक्शन को कैसे निकालते हैं तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो को जाके चेक करो, आपको पता चल जाएगा कि हम सेक्शन कैसे निकालते हैं।
तुम्हारे यही वाला मैंने
मैंने बिगनर सीरीज जो शुरू की है उसमें मैंने सारी चीज़ें बताई हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ सी सेक्शन निकाल लिया है अच्छे से।
अस्सी लीटर का बैल
ईयर टू ईयर पार्ट भी है, मिडिल पार्टीशन भी मैंने सब कर लिया है।
इस इस तरह का किसी के पास नहीं होगा।
और अब हम इसमें मिडिल पफ बनाएंगे। तो हम मिडिल पफ बनाएंगे बैक कॉमिंग के साथ। तो पहले हमें क्लाइंट के सर को बिल्कुल सीधा रख लेना होगा। देन हम पतले पतले सेक्शन लेंगे, बिल्कुल थिन सेक्शन, एकदम ट्रांसपेरेंट सेक्शन की हमारे हाथ की जो उंगलियां होती हैं ना वो दिखनी चाहिए। और इसमें हम बैक कॉमिंग करेंगे। बैक कॉमिंग करके इस तरह से हम छोड़ देंगे। आपको होल्ड स्प्रे करना होगा, ठीक है। अगर आप क्लाइंट को कर रहे हो तो आपको होल्ड स्प्रे करना कंपलसरी है। यहाँ पे तो मैं डमी पे दिखा रही हूँ तो मैंने होल्ड स्प्रे का यूज़ नहीं किया है, लेकिन आपको होल्ड स्प्रे यूज़ करना कंपलसरी है क्लाइंट पे।
वरना बैक कॉमिंग खुल जाएगी। और इसके बाद हम एक क्लीन मतलब पफ में जब हम क्लीननेस देते हैं ना तो उसके लिए हम एक पतला सा सेक्शन निकालेंगे, जो बिल्कुल हमारे पफ को नीट एंड क्लीन दिखाएगा लास्ट में। ये सेक्शन निकाल के हम बिल्कुल थिन सा सेक्शन निकालेंगे और इसको निकाल के हम इसमें सेक्शन क्लिप लगा देंगे। अच्छे से पहले निकाल लेंगे हम इसको, सेक्शन को। सारी बैक कॉमिंग आपको रूट के पास ला के छोड़नी होगी। अच्छे से वहाँ पे प्रेस करेंगे रूट के पास बैक कॉमिंग को और फिर वहाँ पे स्प्रे करेंगे। अभी मैं आपको बैक कॉमिंग से सिखा रही हूँ, आगे मैं आपको बम्पेट के साथ भी बताऊँगी। अगर आप बैक कॉमिंग करके नहीं बनाना चाहते, जैसे कुछ क्लाइंट कहते हैं कि हमें बैक कॉमिंग नहीं चाहिए, तो आप उनका बम्पेट के साथ पफ बना सकते हो। वैसे भी जब आप क्रिम्पिंग करोगे तो आपके बालों में वॉल्यूम आ ही जाएगा।
कुछ चश्मा रुको चश्मा दे दो। चश्मा।
ठीक है, तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि बस हमारी बैक कॉमिंग कंप्लीट होने वाली है यहाँ पे।
कांच वाला। ये ले लो वही
अच्छे से हम सारे बालों में बैक कॉमिंग कर रहे हैं। गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो मुझसे। इस तरीके से हमने सारे बालों में बैक कॉमिंग कर ली है, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे, और इस सेक्शन को हमने छोड़ दिया है। अब हम सारे बालों को एक साथ लेंगे और कोम्ब करेंगे और नीट एंड क्लीन करेंगे। हमारे हेयर्स को, जो भी फ्लाई फीजी हेयर्स हैं उसको हम कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे ताकि क्लाइंट पे जब हम पफ बनाएं तो उस पर वो पफ ख़राब ना लगे। अच्छे से हम वॉल्यूम देंगे। सारे बालों में हम बैक कॉमिंग कर रहे हैं। जहाँ पे हमें लग रही है कि बैक कॉमिंग कम है वहाँ पे हम फिर से बैक कॉमिंग कर रहे हैं। सबको हम अच्छे से कोम करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सारे बाल को हम अच्छे से कोम कर रहे हैं। आपको जो भी वर्क करना है बहुत ही नीट एंड क्लीन करना है ताकि आपके क्लाइंट को आपका वर्क समझ में आए, बिल्कुल भी मैसी ना लगे वर्क आपका, वो आपके वर्क से खुश रहे, सेटिस्फाई रहे। आपको हमेशा अपने क्लाइंट को सेटिस्फाई करके ही भेजना है।
अनप्रोफेशनल वर्क नहीं करना है, फुल प्रोफेशनली वर्क करना है। अगर हमें लग रहा है कि कोम्ब से हमारे बाल नहीं कंट्रोल हो गए हैं फ्लाई फिजी हेयर्स, तो हम बैक मतलब कोम्ब की जो पीछे वाला हिस्सा होता है उधर से हम बालों को नीट एंड क्लीन करेंगे। तो इधर आप देख सकते हैं कि मैंने अच्छे से कॉम्ब कर लिया है और अब हम इसको पिन करने के प्रोसेस में चलेंगे। अगर आपको भी पफ लॉक करने में दिक्कत होती है तो मुझे कमेंट में बताएं, मैं आपको बताऊंगी कि हम पफ को इजी वे से कैसे लॉक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम वॉल्यूम दे रहे हैं, हमें जहाँ जहाँ वॉल्यूम कम ज़्यादा लग रहा है वहाँ हम इक्वल कर रहे हैं टेल कॉम के बैक पॉइंट से।
हाँ देखा आपके पैसा किसने तो अच्छा से
इक्वली हम कोम करते जा रहे हैं बालों को जब तक हमें लग नहीं रहा है कि ये सही है।
बढ़िया सस्ती
जब आप शाइन स्प्रे और होल्ड स्प्रे का यूज़ करोगे तो छोटे मोटे जो भी फ्लाई फिजी हेयर्स होंगे वो ऑटोमेटिक कंट्रोल हो जाएंगे। मैंने यहाँ पे किसी भी स्प्रे का यूज़ करके नहीं बताया, ना शाइन स्प्रे, ना होल्ड स्प्रे, ना कोई सीरम यूज़ किया। लेकिन जब हम क्लाइंट पे करेंगे तो हम इन सारी चीज़ों का यूज़ करेंगे ही करेंगे। तो आप जैसे कि देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है हमने अच्छे से सब कुछ नीट एंड क्लीन बिल्कुल कर लिया है और अब हम इसको लॉक कर रहे हैं। इसको हम बॉबी पिन की मदद से लॉक कर देंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि हम इसको लॉक कर रहे हैं। बहुत ही इजी वे से मैं आपको सारी चीज़ों को बता रही हूँ। मैंने इसमें बहुत सारी वीडियोस बना चुकी हूँ ऑलरेडी बिगनर सीरीज़ की। अगर आपको पार्लर से रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट में बताओ, मैं आपको ज़रूर से बताऊंगी कि हम कैसे क्या करते हैं। जो भी प्रॉब्लम्स आपको आती हैं आप मुझे कमेंट में बताओ, मैं आपकी डाउट्स को क्लियर करूँगी। मैं संडे को वीडियो लाने वाली हूँ कि हम क्लीन अप घर पे कैसे कर सकते हैं और डिटैन कैसे कर सकते हैं। उस वीडियो को आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। अगर आपको वॉल्यूम कम लग रहा है तो आप वॉल्यूम करें, इक्वल दें सारी चीज़ों को। हम क्लाइंट को ऐसे बिल्कुल भी नहीं भेजेंगे।
इधर मौसम बहुत गर्मी रहती है तो जाने नहीं देते हैं।
जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हम इक्वली कोम्ब करते जा रहे हैं बालों को, ताकि हमारे सारे फ्लाई फिजी हेयर्स कंट्रोल में रहें और हमारा पफ जो है वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन दिखाई दे।
गर्मी चलाने लगा। बहुत
अगर हमें लगेगा कि इससे भी हमारे जो अंदर की बैक कॉमिंग है वो विजिबल हो गई तो हम आगे से थोड़े से बालों को और लेंगे और फिर से उसके ऊपर डालेंगे तो जो भी हमारे बाल होंगे वो हमारा जो भी पफ होगा वो एकदम नीट एंड क्लीन दिखाई देने लगेगा। तो जैसे कि मैंने ईयर टू ईयर पार्टीशन किया और मुझे लग रहा है कि अभी भी हमारी बैक कॉमिंग थोड़ी बहुत दिख रही है तो हम इसमें से थोड़ा सा पार्ट लेंगे, बिल्कुल थिन सा निकालेंगे, बिल्कुल ज़रा सा, एकदम पतला हम निकालेंगे इसको, कोम करेंगे अच्छे से और इसी लाइन से हम दूसरे साइड के बालों को भी लेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे बिल्कुल थिन सा सेक्शन लिया, इधर भी मैं बिल्कुल थिन सा सेक्शन लूँगी और सबको एक साथ कोम करूँगी।
वो हमारे दो बंद कर दिए बस वही बाल मेरे पड़े थे बाकी
सबको हम एक साथ कोम कर लेंगे बिल्कुल अच्छे से। ये क्या है?
इम्प्रेस हो क्या?
कोम कर लेंगे अच्छे से
नहीं जाने की हिम्मत नहीं होती थी कल हमारे साथ लोग गए थे उनको चक्कर आ गया।
और फिर उसके बाद जो है,
मम्मी चौलाई लाते जाते दवा सुन के उसके बाद हमको चक्कर से लेके आए।
इसके बाद जो है हम सारे बालों को अच्छे से कोम करेंगे और पिन कर देंगे। आपको चेक करते रहना है कि हमारे पफ का जो वॉल्यूम है वो इक्वल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर इक्वल नहीं आ रहा है तो आप वॉल्यूम को इक्वल करोगे। हम ऐसे अनइवन काम करके क्लाइंट को नहीं भेजेंगे, हम उस पर पूरा इवन काम करेंगे, अच्छे से अपना काम करेंगे। बालों को क्रिम्पिंग ज़रूर करें, सीरम ज़रूर यूज़ करें, होल्ड स्प्रे, शाइन स्प्रे का यूज़ ज़रूर करें क्लाइंट पे।
आधा आधा के आए। के सब्ज़ी और चावल जो बनाना था बना
सारे बालों को हम अच्छे से कोम्ब कर रहे हैं
रजिया बन बन जाए।
और यहाँ पे हम पिन कर दे रहे हैं। अब हम बालों को पिन कर देंगे अच्छे से। ये हमारा मिडल पफ बन के तैयार हो गया है। इसमें आप टीका सेटिंग वगैरह भी कर सकते हो। मैंने इसमें कोई भी टीका सेटिंग वगैरह नहीं बनाई, बताई है, लेकिन जो मैं अपनी नेक्स्ट हेयर स्टाइल की वीडियोस अपलोड करूँगी उसमें मैं आपको टीका सेटिंग वगैरह बताऊँगी। आगे आगे मैं जैसे जैसे जाऊँगी ब्राइडल हेयर स्टाइल वगैरह बताऊँगी तो मैं उसमें टीका सेटिंग वगैरह आपको बता दूँगी कि हम कैसे करते हैं।
साढ़े छः बजे।
अभी आप बिगनर हो, आपको थोड़ा सा दिक्कत होगा, लेकिन आप प्रैक्टिस करो तो आपसे सारी चीज़ें हो जाएंगी।
हम यहाँ पे अच्छे से पिन अप कर ले गए हैं और मैं थोड़ा सा फ्रंट वेरिएशन भी यहाँ पे दे दूँगी ताकि आपको समझ में आए कि जब हम फ्रंट का वेरिएशन बनाएंगे तो क्लाइंट पे हमारी हेयर स्टाइल बिल्कुल ऐसी दिखेगी। पफ मैंने बना लिया है यहाँ पे अच्छे से, आप देख सकते हैं हमारा पफ बन गया है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है हमारा पफ यहाँ पे।
दोपहर में सो नहीं पाओ।
और अब हम यहाँ पे फ्रंट वेरिएशन बनाएंगे। बहुत ही इजी सा मैंने यहाँ पे फ्रंट वेरिएशन बनाया है, बिल्कुल भी टफ नहीं किया है।
ये पका हुआ अपनी चल रही है तो
बस ट्विस्ट एंड पुलिंग टेक्निक से मैंने यहाँ पे फ्रंट वेरिएशन बना दिया है। अगर आपको ट्विस्ट एंड पुलिंग टेक्निक नहीं आती तो वो भी मैं आपको आगे की वीडियोस में बताऊंगी, उसके लिए आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। यहाँ पे बस मैंने आपको एक आइडिया देने के लिए बना दिया है कि हमारी हेयर स्टाइल कैसी दिखेगी फ्रंट वेरिएशन के साथ, हमारा ये पफ कैसा लगेगा फ्रंट वेरिएशन के साथ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने बिना किसी मशीन का यूज़ किए यहाँ पे सुंदर सी एक हेयर स्टाइल तैयार कर ली। इसको आप किसी भी पार्टी हेयर स्टाइल के तौर से यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। जल्दी जल्दी अगर आपको हेयर स्टाइल चाहिए पाँच मिनट वाली तो आप बिल्कुल इस हेयर स्टाइल के साथ डेफिनेटली जा सकते हो। क्रिस क्रॉस करके ही हमेशा पिन करना है, क्योंकि क्रिस क्रॉस करेंगे तो हमारी पिन्स जल्दी से हिलेंगी नहीं। अगर आप ऐसे पिन कर दोगे तो हमारी पिन्स निकल जाएंगी और क्लाइंट की हेयर स्टाइल ढीली हो जाएगी और फिर वो अगले दिन आपको कॉल करके कहेगा कि हमारा तो हेयर स्टाइल ही खुल गया, तो वो चीज़ अच्छी नहीं लगती।
उनका बड़ा है। बड़ा मतलब अगर ये रात भर लाइट ना कूलर
अब हम यहाँ पे बालों को कोम कर लेंगे अच्छे से, सारे बालों को पिन करके, और फाइनली यहाँ पे हमारी जो हेयर स्टाइल है वो तैयार हो चुकी है।
कूलर जैसे जैसे आजकल की जो एक बार कम वोल्टेज
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को।
वो नेचुरल फाइबर।
Thanks for watching my video.